आज के वीडियो में संघ आर्थ्रोपोडा के उपसंघ मैंडिबुलेटा के एक वर्ग क्रस्टेसिया के डिंभक रूप को समझेंगे, अर्थात लार्वा फॉर्म्स ऑफ क्रस्टेसिया के बारे में जानेंगे। तो आपको बता दें कि कुछ क्रस्टेसिया ही ऐसे होते हैं जिनमें डायरेक्ट प्रकार का डेवलपमेंट पाया जाता है, कुछ होते हैं जिनमें डायरेक्ट प्रकार का परिवर्धन या डेवलपमेंट पाया जाता है, और डायरेक्ट डेवलपमेंट में भ्रूण के विभेदन और क्रमिक वृद्धि के द्वारा वयस्क अवस्था प्राप्त होती है और इनका शिशु सामान्य संरचना में इनके जनक से बिल्कुल मिलता है, जैसे पैलिमोन में। लेकिन अधिकतम जो क्रस्टेशियाई होते हैं, अधिकतम क्रस्टेशियाई जंतुओं में अप्रत्यक्ष परिवर्धन यानी इनडायरेक्ट डेवलपमेंट पाया जाता है, इनडायरेक्ट। और जब इनडायरेक्ट डेवलपमेंट पाया जाता है तो उनमें विभिन्न प्रकार के लार्वीय रूप पाए जाते हैं। तो क्रस्टेसिया के विभिन्न लार्वीय रूपों को समझ लेते हैं। पहला है नेपेलियस लार्वा। जैसा कि आप लोग चित्र में देख रहे हैं, ये नेपेलियस लार्वा है और यह अधिकतम समुद्री क्रस्टेशियाई में पाए जाने वाला सरलतम और सामान्यतम लार्वा होता है। यह सबसे प्रारंभिक लार्वा अवस्था होती है। जो नेपेलियस लार्वा अवस्था है, यह सबसे पहले वाली लार्वा अवस्था होती है और यह छोटा व स्वतंत्र होता है, फ्री होता है। इनमें तीन अस्पष्ट भाग होते हैं। एक मध्यवर्ती नेत्र होता है या आंख होता है या आई होती है, तथा तीन जोड़ी उपांग होते हैं, यानी तीन जोड़ी अपेंडेज पाए जाते हैं, जिनमें से एक एंटीन्यूल होता है, एंटीन्यूल और संतुलनकारी अंग होता है। द्विशाखी एंटीना होता है, जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है, एक एंटीन्यूल है, संतुलनकारी अंग और द्विशाखी एंटीना है, और प्रचलन अंग तथा मैंडिबल्स भी पाए जाते हैं, मैंडिबल्स भी होते हैं। और आपको बता दें, ब्रैंकियोपोड प्राणियों में जो ब्रैंकियोपोड प्राणी होते हैं उनमें नेपेलियस लार्वा सीधा वयस्क में परिवर्तित हो जाता है या सीधा वयस्क में डेवलपमेंट हो जाता है। लेकिन अन्य में या मध्यवर्ती लार्वा अवस्थाओं कौन कौन सी, मेटानेप्लियस, प्रोटोजोइया, जोइया तथा माइसिस से गुजरता हुआ जाता है। तो अब दूसरा है मेटानेप्लियस लार्वा। जो मेटानेप्लियस लार्वा है, ये जो आप चित्र देख रहे हैं, ये मेटानेप्लियस लार्वा का चित्र है। और नेपेलियस में वृद्धि तथा निर्मोचन के बाद मेटानेप्लियस लार्वा का निर्माण होता है। यानी जो पहला वाला मैंने बताया था नेपेलियस लार्वा, उसी में वृद्धि हो जाती है, उसका निर्मोचन हो जाता है, तो वही जाकर के क्या बन जाता है, मेटानेप्लियस लार्वा बन जाता है। इनका शरीर एक अग्र चौड़े शिरोवक्ष या कह लीजिए कि सिफेलोथोरेक्स तथा लंबे उदर या लंबे एब्डोमेन में बटा हुआ होता है।
उदर का जो अंत होता है, अंत एक जोड़ी पुच्छीय कांटों में होता है और इनमें तीन जोड़ी उपांगों के अतिरिक्त, जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है, इनमें तीन जोड़ी उपांग होते हैं और तीन जोड़ी उपांगों के अतिरिक्त चार जोड़ी उपांगों के अवशेष भी पाए जाते हैं, जिनमें दो जोड़ी मैक्सिली और दो जोड़ी मैक्सिली पीट्स उपस्थित होते हैं। कुछ डेकापोड में मेटानिप्लियस लार्वा से जीवन चक्र आरंभ होता है। चलिए फिर अगले पर आते हैं। अगला है प्रोटोजोइया लार्वा। जो प्रोटोजोइया लार्वा है, ये जो मैं चित्र दिखा रहा हूँ, ये प्रोटोजोइया लार्वा का है और इसका शरीर एक चौड़े समखंड शिरोवक्ष तथा पतले उदर में बटा हुआ है। शिरोवक्ष और पतले उदर में बटा हुआ है। शिरोवक्ष एक छोटे पृष्ठवर्म द्वारा ढका होता है या कैरापेस द्वारा ढका होता है और उदर अखंड तथा उपांग विहीन होते हैं, जिसके अंतिम सिरे पर एक द्विशाखी पुच्छखंड पाया जाता है या टेल्सन पाया जाता है। इनमें एक मध्यवर्ती नेत्र होता है, एक बीच में नेत्र होता है। सात जोड़ी उपांग उपस्थित होते हैं। एंटेनी होते हैं, वो भी द्विखंडी होते हैं। एंटेन्यूल संधियों से निर्मित होते हैं, यानी एंटेन्यूल भी होते हैं, मैंडिबल्स भी उपस्थित होते हैं। फिर अगला लार्वा है zoea लार्वा। तो जोइया में एक चौड़ा शिरोवक्ष तथा एक वक्रित उदर पाया जाता है, जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है। एक चौड़ा शिरोवक्ष होता है या सिफेलोथोरेक्स होता है और एक वक्रित उदर या वक्रित एब्डोमेन पाया जाता है और उदर के अंत में द्विशाखी पुच्छ दंड पाया जाता है, फॉर्क टेल्सन्स उपस्थित होता है। और पृष्ठवर्म में एक मध्य पृष्ठीय कंटक यानी मीडियन डॉर्सल स्पाइन और दूसरा मीडियन रोस्ट्रम पाया जाता है और दो पार्श्वीय कंटक या लेटरल स्पाइन्स भी पाए जाते हैं। जोइया में उपांगों के साथ वक्षीय उपांगों के अवशेष भी दिखाई देते हैं और इनमें एक जोड़ी बड़े चलायमान नेत्र भी पाए जाते हैं। फिर अगला लार्वा है मेगालोपा लार्वा। तो वास्तविक केकड़ों में zoea लार्वा कायांतरण करके मेगालोपा लार्वा में बदल जाता है। जो zoea लार्वा है उसमें कायांतरण हो जाता है, काया का अंतरण हो जाता है, तो वो मेगालोपा लार्वा में बदल जाता है और यह वयस्क के समान होता है तथा सभी तेरह जोड़ी उपांग इसमें होते हैं। छह जोड़ी प्लवपाद युक्त उदर शिरोवक्ष के साथ सीधी रेखा से जुड़े रहते हैं। फिर अगला है ग्लोकोथी लार्वा। तो ग्लोकोथी लार्वा हर्मिट क्रैब में पाया जाता है, हर्मिट क्रैब में, और इसकी संरचना मेगालोपा के समान होती है, बिल्कुल मेगालोपा जैसी ही होती है। इसमें उदर व प्लवपाद भी पाए जाते हैं। फिर अगला है साइजोपोड लार्वा। तो कुछ क्रिस्टेशियाई लॉबस्टर जो होते हैं इनमें अंडोत्पत्ति के पश्चात साइजोपोट लार्वा का निर्माण होता है, जिसमें वक्षीय उपांगों में पहले तीन जोड़ी चीलेट उपांग होते हैं। फिर नेक्स्ट है माइसिस लार्वा। तो जैसा कि आप लोगों को चित्र में दिख रहा है, ये माइसिस लार्वा का चित्र है। और कुछ जो डेकापोड होते हैं जैसे पेनियस, इसमें जोइया परिवर्तित होकर के माइसिस लार्वा में बदल जाता है और यह वयस्क माइसिस के समान होता है। इसमें तेरह जोड़ी उपांग होते हैं और पांच द्विशाखित पश्च पश्चीय उपांग पाए जाते हैं। उदर में पांच जोड़ी द्विशाखित प्लवपाद और एक जोड़ी पश्चपाद पाए जाते हैं, यानी यूरोपॉड्स पाए जाते हैं। और पुच्छ खंड भी होता है, यानी टेल्सन्स भी पाया जाता है। और कुछ लोबस्टरों का जीवन चक्र माइसिस अवस्था से प्रारंभ होता है। फिर अगला लार्वा है साइप्रिस लार्वा। जो आप चित्र देख रहे हैं ये साइप्रिस लार्वा का चित्र है। और कुछ क्रस्टेशियाई जो होते हैं जैसे लिपास है या सेकुलाइना है, में इनमें जो नेपेलियस लार्वा होता है वो साइप्रिस लार्वा में बदल जाता है। नेपेलियस लार्वा किसमें बदल जाता है? साइप्रिस लार्वा में बदल जाता है। और इसका संपूर्ण शरीर एक द्विपाटित कवच के अंदर पाया जाता है, यानी इसके संपूर्ण शरीर पर एक कवच पाया जाता है। और इसकी रूपांतरित एंटीन्यूल पर सीमेंट ग्रंथियां पाई जाती हैं। एंटीन्यूल पर सीमेंट ग्रंथियां। इसमें एक संयुक्त नेत्र होता है और सभी शिरोवक्षीय उपांग भी पाए जाते हैं। और आपको बता दें कि इसके उदर में से चार से पांच खंड होते हैं, उदर में चार या पांच खंड पाए जाते हैं। फिर अगला लार्वा है एलाइमा लार्वा। जो एलाइमा लार्वा है यह आपको चित्र में दिख रहा है, इसे ही एलाइमा लार्वा कहते हैं। और स्क्यूला में जोइया रूपांतरित होकर एलाइमा लार्वा बनाता है। इसका शरीर पतला, कचाभ और पारदर्शी होता है। इसमें सिर के सभी उपांग होते हैं, परंतु वक्षीय उपांगों में केवल प्रथम दो ही उपस्थित होते हैं। और उदर छह खंडीय होता है, यानी उदर में छह खंड पाए जाते हैं। फिर अगला लार्वा है फाइलेसोमा लार्वा। तो यह बड़े आकार का चपटा, पत्ती के समान कोमल और कचाभ होता है। पत्ती के समान कोमल होता है, चपटा होता है और इसे कांच क्रैब भी कहा जाता है या ग्लास क्रैब भी कहा जाता है। कांच क्रैब या ग्लास क्रैब कहते हैं। इसका शरीर तीन भागों, सिर, पारदर्शी वक्ष और उदर में बटा होता है, यानी शरीर सिर, वक्ष और उदर में बटा हुआ होता है। नेत्र सवृंत होते हैं तथा संयुक्त होते हैं, यानी नेत्रों में वृंत भी होते हैं और संयुक्त नेत्र पाए जाते हैं, कंपाउंड आई पाई जाती हैं। छह जोड़े वक्षीय उपांगों में से प्रथम जोड़ी मैक्सिलिपीड्स अवशेषी द्वितीय जोड़ी एक शाखी और तृतीय जोड़ी सुनिर्मित एवं द्विशाखित होते हैं। तो इस तरह से 11 लार्वा फॉर्म्स मैंने क्रस्टेशिया की बताई। अब अगर लार्वीय रूपों का महत्व देखा जाए तो हेकल के जाति आवर्तन नियम के अनुसार प्रत्येक जीव अपने परिवर्धन या व्यक्ति वृत्त के अंतर्गत अपने जाति वृत्त को दोहराता है और क्रस्टेशिया की लार्वीय रूप इस नियम का पालन करते हैं और इससे पता चलता है कि क्रस्टेशियाई प्राणियों का जातिवृत्त विकास हुआ है। लार्वे जातियों को दूर दूर रखने तथा अंडों के कम से कम भोजन रखने में सहायक होते हैं। तो इस प्रकार से डिंभक रूप अथवा लार्वा फॉर्म क्रस्टेशिया वर्ग में चलती रहती हैं और क्रस्टेशिया वर्ग मैंडिबुलेटा उपसंघ के अंतर्गत आता है और उपसंघ मैंडिबुलेटा संघ आर्थ्रोपोडा के अंतर्गत आता है। आशा है आप सभी लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।